मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जुलाई 2023 में वाहन खरीदने के लिए कौन-कौन से दिन शुभ रहने वाले हैं, किन-किन दिनों में, किन-किन समयों में आप वाहन खरीद सकते हैं। वाहन आपका किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की साइकिल हो सकती है, मोटरसाइकिल हो सकती है, कार हो सकती है, जीप, बस, ट्रक, कुछ भी हो सकता है, जैसी भी मशीन हो सकती है। कोई अपने पर्सनल यूज के लिए वाहन खरीद सकता है, कोई कमर्शियल यूज के लिए वाहन खरीद सकता है, तो कोई सेकेंड हैंड भी वाहन खरीद सकता है। तो वाहन खरीदने का क्या मुहूर्त होना चाहिए जून 2023 में, वही इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। वाहन का मुहूर्त जानना क्यों आवश्यक है? क्योंकि वाहन खरीदने में हमारी बहुत सारी गाढ़ी कमाई लगती है। ज़्यादातर लोग तो लोन लेके वाहन खरीदते हैं और जब भी वाहन खरीदते हैं तो हम सभी अपने पूरे परिवार के साथ उस पर यात्रा भी करते हैं। तो हमारी यात्रा हमेशा मंगलमय रहे और हमारे पैसे का सदुपयोग भी हो, इसी कारण अच्छे मुहूर्त में ही वाहन खरीदना आवश्यक है। वाहन खरीदने का मुहूर्त आपको जुलाई 2023 का मैं बताऊं उससे पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन-किन परिस्थितियों में वाहन बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए, तो वो पहले नोट कर लीजिए। वार में शनिवार और मंगलवार को वाहन नहीं खरीदना चाहिए, इन दिनों में मुहूर्त नहीं निकलता है। दूसरा, राहु काल हर रोज ही आता है, राहु काल में वाहन नहीं खरीदना चाहिए। राहु काल की जानकारी आपको हमारे वीडियो में मिलती रहती है, हर दिन की पंचांग का वीडियो आता है, राशिफल का वीडियो आता है, दोनों में ही मैं राहु काल बताता हूं। एक दिन पहले ही आप जानकारी ले सकते हैं कि कल राहु काल कितने बजे से है। तीसरा, भद्रा जब जब पड़े, भद्रा यानी कि वृष्टिकरण जब जब पड़े तब तब भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। इसकी जानकारी भी हमें मिलती है आज के पंचांग के कार्यक्रम से, जो कि कल का पंचांग आप आज शाम में ही 4 बजे देख सकते हैं, जान सकते हैं कल भद्रा है या नहीं है, राहु काल है कितने बजे है। चौथा, जब आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तो भी वाहन नहीं खरीदना चाहिए, चाहे कितना भी अच्छा मुहूर्त रहे, लेकिन वो मुहूर्त आपके लिए अच्छा नहीं है अगर आपके राशि से चंद्रमा की स्थिति चौथे, आठवें या बारहवें भाव में बन रही हो तो। इसके अलावा पंचक में भी वाहन नहीं खरीदा जाता है, लेकिन इस बार का पंचक जो संयोग से बन रहा है उसमें आप वाहन खरीद सकते हैं, क्योंकि जो पंचक बुधवार या गुरुवार से आरंभ होता है उसमें किसी प्रकार का दोष नहीं लगता है। बाकी पंचकों में लगता है, लेकिन बुधवार या गुरुवार जिस भी पंचक में हो, आरंभ में ही बुधवार या गुरुवार से आरंभ हो रहा कोई पंचक, तो वो पंचक प्रभावशाली नहीं होता है, उसमें आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। फिर भी आइए जान लेते हैं जुलाई में पंचक कब से कब तक रहने वाला है। गुरुवार 6 जुलाई 2023 को शाम के छह बजकर तीन मिनट से पंचक आरंभ होगा, जो कि सोमवार 10 जुलाई 2023 को रात्रि के ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर समाप्त होगा। लेकिन ये पंचक, इस बार का पंचक, इस महीने का पंचक जो है वो असरदार नहीं रहेगा, क्योंकि गुरुवार से आरंभ हो रहा है।
अब वाहन खरीदने का मुहूर्त जान लेते हैं। इस महीने में कुल तीन मुहूर्त बन रहे हैं, शुभ मुहूर्त जो बन रहे हैं उसकी जानकारी ले लेते हैं। अगर ये तीनों मुहूर्त आपको सूट ना करे या फिर आप अपनी राशि के अनुसार मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पे हमसे संपर्क करना है। सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा करवाकर आप यहाँ पे अपने सुविधा अनुसार, अपने राशि के अनुसार मुहूर्त निकलवा सकते हैं। व्हाट्सएप करना है बस Vahan Muhurt, इतना ही व्हाट्सएप करके रुक जाना है, फोन नहीं करना है, सिर्फ व्हाट्सएप करना है, आपको अपने आप वहां पे जवाब आएगा। आइए जान लेते हैं मुहूर्तों को। सबसे पहला मुहूर्त बनेगा बुधवार 5 जुलाई 2023 को। इस दिन तिथि क्रमशः द्वितीया और तृतीया रहने वाली है। नक्षत्र उत्तराषाढ़ा और श्रवण नक्षत्र रहेगा। शुभ मुहूर्त बनेगा दिन के बारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर रात्रि के ग्यारह बजकर बाईस मिनट तक। दिन के बारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे तब तक आप समझ लीजिए मुहूर्त तो है। राहु काल का जरूर ध्यान रखिएगा। राहु काल की जानकारी 4 जुलाई को ही शाम में 4 बजे मिल जाएगी आपको। इसके अलावा राशि से अपनी चंद्रमा की स्थिति का ध्यान जरूर रखना आवश्यक है। दूसरा शुभ मुहूर्त बन रहा है शुक्रवार 7 जुलाई 2023 को। यह मुहूर्त हालांकि पंचक में है, लेकिन इस बार का पंचक मान्य नहीं है तो यह मुहूर्त कारगर होगा। तिथि इस बार चतुर्थी और पंचमी रहने वाले क्रमशः नक्षत्र शतभिषा और पूर्व भाद्रपदा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के तीन बजकर छत्तीस मिनट तक, अर्थात जब से जब तक शोरूम खुला रहे आपके यहाँ आप वाहन को खरीद सकते हैं। राहु काल का और राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना आवश्यक है। तीसरा शुभ मुहूर्त बन रहा है सोमवार 10 जुलाई 2023 को। यह भी मुहूर्त पंचक में बन रहा है। इसमें तिथि क्रमशः अष्टमी और नवमी रहने वाला है। नक्षत्र रेवती और अश्विनी रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के ग्यारह बजकर एक मिनट तक, अर्थात सोमवार 10 जुलाई को भी जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना और राहु काल का ध्यान रखना यहाँ पे भी आवश्यक है। तो मित्रों यहाँ पे मैंने कुल तीन मुहूर्त बताए जो कि इस महीने में बन रहे हैं। इस महीने में कम मुहूर्त बन रहे हैं क्योंकि अधिक मास भी आरंभ होगा तो अधिक मास में मुहूर्त नहीं रहता है, तो इन्हीं मुहूर्तों से इस महीने में काम चलाना होगा हमें। अगर आपको इसमें और भी कुछ जानना है, अपनी सुविधा अनुसार मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं, इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।